हे गाइस, तो नया साल आ चुका है एंड उसी के साथ साथ आ गया है नया फ़ोन लेने का टाइम। तो दोस्तों तुम लोगों को क्या पता है कि इंडिया में जो फ़ोन्स बिकता है, जितना भी फ़ोन्स बिकता है उनमें से 67% फ़ोन 12 से 18 हज़ार रेंज में ही बिकता है, क्योंकि हम एक फ़ोन एक साल से डेढ़ साल मैक्सिमम दो साल यूज़ करते हैं एंड उनके बाद नया फ़ोन ले लेते हैं। एंड जो कंपनियां हैं वो भी नया नया फ़ोन एक से बढ़कर एक लॉन्च करते रहता है एंड हम एक डेढ़ साल में नया फ़ोन खरीद लेते हैं।
Realme 7. Capture sharper, charge faster. Realme SmartGolf. Dare to leap.
तो यार अभी अगर बात करें 2021 के जनवरी को, तो यार सबसे जो बड़ी कन्फ्यूजन है इस रेंज में वो तीन फ़ोन है, Poco M two Pro, Realme Narzo 20 Pro and Realme 7। ये तीन फ़ोन बारह से अठारह हज़ार के रेंज में सबसे बढ़िया है। लेकिन अगर हम एक साथ तीन फ़ोन को ही कंपेयर करेंगे ना, तो तुम लोगों को सच में कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो यार पोको M2 Pro के लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा एंड आज का ये video में हम Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro में से कौन सा बेहतर है एंड कौन सा किस पर्पस के लिए अच्छा है वो देखेंगे, क्योंकि यार तुम लोग तो दो फ़ोन तीन फ़ोन नहीं खरीदोगे ना एक साथ, तुम लोग एक ही फ़ोन खरीदोगे। तो यार आज का वीडियो पूरा देखना, वीडियो अच्छे लगने पर वीडियो लाइक करना एंड अगर तुम लोग मेरे चैनल पे न्यू हो, क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब कर लो, मजा होता है इस चैनल पे। तो यार मैं हूँ कृष्णेंदु भट्टाचार्य एंड तुम लोग देख रहे हो monster gamer XD YouTube channel. So no drama, no clickbait, only tech. तो यार चलो पहले ही सॉल्व करते हैं 2020 का सबसे बड़ा confusion, Realme Narzo 20 Pro या फिर Realme 7। तो यार दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि स्पेसिफिकेशन तुम लोगों को पता है, मैं बस यही बताऊंगा कि कौन सा फ़ोन क्यों लेना है। तो यार देखो Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro में कौन सा बेस्ट है ये बताना मुश्किल है, लेकिन कौन सा फ़ोन किस पर्पस के लिए बेस्ट है ये मैं तुम लोगों को बताऊंगा। तो यार देखो ये जो दो फ़ोन्स है ना, इनमें से ज़्यादातर स्पेसिफिकेशन तुम लोगों को सेम मिलेगा, बस जो डिफरेंस मिलेगा वो पहला है कैमरा में। तो यार Realme Narzo 20 Pro में तुम लोगों को 48 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा मिल जाएगा एंड जो Realme 7 है उनमें तुम लोगों को 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप मिल जाएगा। लेकिन Realme का फ़ोन में ये कुछ बड़ी दिक्कत नहीं है, क्योंकि Realme का जो प्रोसेसिंग है, Realme जो ऑप्टिमाइज करते हैं उनका कैमरा या फिर पिक्चर क्वालिटी वो सच में काफ़ी बढ़िया है। अब देखो यार मेगापिक्सल कहाँ मैटर करता है, तुम लोग दो तो फ़ोन एक साथ नहीं यूज़ करोगे ना, Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro। तुम लोग जब एक फ़ोन एक साथ यूज़ करोगे तुम लोगों को पता भी नहीं चलेगा, लेकिन अगर तुम लोग साइड बाय साइड कंपेयर करोगे तो Realme 7 का कैमरा थोड़ा सा बेटर लग सकता है, लेकिन यार Narzo का भी कैमरा काफ़ी इंप्रेसिव है। एंड देखो यार दो ही फ़ोन नया नया लॉन्च हुआ है, बस 3-4 महीना ही हुआ है, अभी इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट्स आएगा, काफ़ी सारा नया नया इंप्रूवमेंट आएगा, तो उसके बाद तुम लोग मतलब 1-2 महीना बाद जब फ़ोन को यूज़ करोगे तुम लोगों को उतना भी डिफरेंस पता नहीं चलेगा। लेकिन अगर तुम्हारा फ़ोन 0 टू 100% होने में आधा घंटा टाइम लेगा एंड एक फ़ोन ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट होने में एक घंटा दस पंद्रह मिनट लेगा, तो ये डिफरेंस तुम लोगों को पता चलेगा क्योंकि Realme Narzo 20 Pro में 65 वाट चार्जिंग जो कि इम्प्रेसिव है, सच में दोस्तों इम्प्रेसिव है। एंड जो Realme 7 में है उसमें है 30 वाट चार्जिंग जो कि आजकल काफ़ी सारा फ़ोन्स में आता है। देखो यार तुम लोगों को अगर कुछ ऐसा चाहिए ना जो कि काफ़ी सारे लोगों के पास नहीं है, जैसे कि 65 वाट चार्जिंग, तो यार तुम लोग Realme Narzo 20 Pro के साथ जा सकते हो। लेकिन यार तुम्हें इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, तुम लोगों को पाँच सौ एम एच बैटरी ज़्यादा चाहिए एंड 64 मेगापिक्सल का थोड़ा सा इंप्रूवमेंट के साथ कैमरा चाहिए, तो तुम लोग Realme 7 के साथ भी जा सकते हो। काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। एंड बस ये दो डिफरेंस छोड़कर ये दो फोन्स में से जो भी फीचर्स है ना, ये ऑलमोस्ट नहीं, सब कुछ ही सेम है। तो यार अगर मेरे पास दो ऑप्शन होगा Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro, मैं ऑब्वियसली Realme Narzo 20 Pro के साथ जाऊंगा क्योंकि मुझे कुछ नया चाहिए जो अदर फ़ोन में नहीं है, जो बाकी सारे लोग यूज़ करते हैं उनके पास नहीं है, तो मुझे 65 वाट चार्जिंग के साथ ही जाना है। लेकिन दोस्तों Realme Narzo 20 Pro के साथ जाने के लिए और एक रीज़न बनता है जो कि है उसका फ्रंट कैमरा। तो यार देखो Realme Narzo 20 Pro and Realme 7 दोनों में ही है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। लेकिन दोस्तों जो Realme Narzo 20 Pro है उसका जो फ्रंट कैमरा का जो इमेज है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर है Realme 7 से, क्योंकि दोस्तों Realme Narzo 20 Pro में जो कैमरा सेंसर यूज़ हुआ है वो है सोनी का सेंसर, सोनी का 400 सीरीज का सेंसर जो कि काफ़ी फ्लैगशिप फ़ोन में भी यूज़ होता है।
तो यार
बस इसी के लिए normal condition, low light condition, video quality या फिर पिक्चर क्लैरिटी की बात करूँ तो यार Realme Narzo का जो फ्रंट कैमरा Realme 7 से थोड़ा बेटर परफॉर्म करता है। लेकिन यार जैसे कि मैं पहले बोला, अगर तुम लोग एक ही फ़ोन को यूज़ करोगे तो यार तुम लोग को पता भी नहीं चलेगा। तो यार देखो अभी एक थोड़ा इंपॉर्टेंट बात है, बट इसका जो मैं डिपार्टमेंट डालूंगा तो है ड्यूरेबिलिटी, ठीक है। तो यार देखो ड्यूरेबिलिटी के मामले में मुझे लगता है Realme 7 थोड़ा बेटर होगा क्योंकि इसका जो पीछे का जो डिज़ाइन है ना थोड़ा मैट फिनिश है, इसमें काफ़ी काफ़ी कम स्क्रैच आएगा। लेकिन Realme Narzo 20 Pro का जो पीछे ग्लॉसी फिनिश है उसमें स्क्रैचेस आने का भी चांसेस बहुत ज़्यादा रहता है। तो यार उसके साथ तो बैक कवर ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा, नहीं तो उसमें 2-3 महीने में ही काफ़ी ज़्यादा स्क्रैचेस आ सकता है। तो यार अभी अगर बात करते हैं इसका गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो यार सबसे पहले मतलब जो नाम आता है वो है पबजी। तो यार पबजी बैन होने के बाद अगर कोरियन वर्जन तुम लोग इस पर खेलोगे तो ये फ़ोन में तुम लोग स्मूथ पे 40 एफ पी एस पे खेल पाओगे, यानी स्मूथ प्लस अल्ट्रा। तो यार दिक्कत ये नहीं है दोस्तों, जैसे कि मैं बोला ये कंफ्यूजिंग फ़ोन है, कंफ्यूजिंग सा फ़ोन है। तो यार जैसे कि तुम लोग जानते हो कि Realme का जो 6 एंड सिक्स आई आया था जो कि हीलियो जी नाइन्टी के साथ आया था एंड ये जी नाइन्टी फाइव है, मतलब प्रोसेसर पावरफुल है। लेकिन तुम लोगों को Realme 6 में H D R maximum graphics मिलेगा एंड तुम लोग सबसे ज़्यादा स्मूथ पर 60 एफ पी एस पर खेल सकते थे। लेकिन दोस्तों इसमें मैक्सिमम स्मूथ पे 40 एफ पी एस मिलता है एंड तुम लोगों को एच डी आर का ऑप्शन ही नहीं मिलता है। तो यार मुझे लगता है ऐसा Realme ने क्या किया ये तुम लोगों को जानना चाहिए। तो यार देखो जो Realme 6 आया था या फिर सिक्स आई आया था उसमें जो एच डी आर का ऑप्शन था एंड जो स्मूथ पे अल्ट्रा तक का जो ऑप्शन था उसमें अगर खेलोगे तो काफ़ी ज़्यादा फ़ोन गर्म हो जाता है।
तो यार उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए Realme 7 से उस मतलब जो ऑप्शन था उस ऑप्शन को ही हटा दिया गया। लेकिन दोस्तों हमारे लिए तो ये कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हम तो बस जी एफ एक्स टूल यूज़ करके हम गेम को 90 एफ पी एस तक खेल पाएंगे, क्योंकि ये जो स्क्रीन है स्क्रीन ही सपोर्ट करता है 90 एफ पी एस। तो यार ये मैं तुम लोगों को बता दिया क्योंकि काफ़ी सारे लोगों का ये कन्फ्यूजन था कि Realme 7 या फिर Narzo 20 Pro से ज़्यादा प्रोसेसर यानी ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर Realme 6 and 6i में है, क्योंकि उसमें PUBG ज़्यादा ग्राफिक्स पर सपोर्ट करता है। लेकिन नहीं दोस्तों, अगर तो तुम लोग सेम ही ग्राफिक्स में दोनों फ़ोन पे खेल के देखोगे तो यार Realme 7 and Realme Narzo 20 Pro में Realme 6 and 6i से भी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। अब देखो काफ़ी सारे यूट्यूबर ना बोलते हैं कि ये जो फ़ोन है, ये जो दोनों फ़ोन है, इन दोनों फ़ोन में सबसे जो बड़ा माइनस पॉइंट है इनमें कैरियर एग्रीगेशन का फीचर ही नहीं है। यानी अगर कैरियर एग्रीगेशन के साथ ये फ़ोन आता तो यार इस फ़ोन में काफ़ी बढ़िया नेट स्पीड मिलता, यानी 50 M B P S, sixty M B P S, seventy M B P S ऐसा। लेकिन यार इस फ़ोन में कैरियर एग्रीगेशन नहीं है, तो इसमें मैक्सिमम इंटरनेट स्पीड 15 M B P S, बीस एम बी पी एस तक ही मिलेगा। तो यार देखो अगर इंडिया में हमें 2 एम बी पी एस ठीक से नहीं मिलता है तो यार हम चालीस एम बी पी एस, पचास एम बी पी एस का क्या करेंगे। हाँ ये बाहर का कंट्री में काफ़ी अच्छा फीचर है एंड तुम लोग अगर ब्रॉडबैंड यूज़ करते हो काफ़ी बढ़िया स्पीड के साथ तो यार तुम लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है, लेकिन यार काफ़ी सारा नॉर्मल लोगों को इससे कुछ भी लेना देना नहीं है। एंड यार अगर बाकी फीचर्स की बात करें तो ऑलमोस्ट सेम ही है, जैसा कि मैं तुम लोगों को पहले ही बता चुका हूँ एंड तुम लोगों को भी पता है। तो यार अगर मुझे इन दोनों में से कोई एक फ़ोन को चूज़ करना है तो मैं Realme Narzo 20 Pro को ही चूज़ करूँगा। एंड यार जो Realme 7 है वो काफ़ी बढ़िया फ़ोन है, लेकिन यार मुझे ना कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चाहिए, जैसे कि 65 वाट चार्जिंग। एंड अगर मैं इस फ़ोन को यूज़ करूँगा ना तो मुझे भी कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, जैसे कि 500 सौ एम एच बैटरी, जो कि नॉर्मल यूजेस में 45 मिनट्स टू एक घंटा के बैटरी बैकअप दे सकता था। एंड इधर और भी एक कॉम्प्रोमाइज़ की बात है जो कैमरा 48 एंड 64 मेगापिक्सल, लेकिन दोस्तों Realme का प्रोसेसिंग अच्छा है तो उससे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो यार अभी तुम लोग बताओ कि अगर तुम्हें एक फ़ोन चूज़ करना था तो तुम लोग कौन सा फ़ोन को चूज़ करते थे एंड क्यों उस फ़ोन को चूज़ करते थे, मुझे कमेंट करके ज़रूर बोलना। लेकिन तुम्हारा अगर आंसर है Poco M2 Pro तो यार उसके लिए थोड़ा वेट कर जाओ, मैं वीडियो बना रहा हूँ उसके लिए भी वीडियो काफ़ी जल्दी आने वाला है, उसके लिए बस थोड़ा वेट करो। एंड कौन सा फ़ोन के साथ तुम लोग Poco M2 Pro का कंपेरिजन देखना चाहते हो वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो। तो यार तुम लोग अगर मुझे पहली बार देख रहे हो तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे पर एक बार प्रेस करके ग्रे कर दो एंड पास वाली बेल आइकन को दबा दो। एंड अगर ये वीडियो तुम लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। एंड यार ये जो कन्फ्यूजन था ना इसको मैं काफ़ी हद तक सॉल्व कर दिया। तो यार तुम लोग भी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि मुझे पता है काफ़ी सारे लोग Realme Narzo 20 Pro and Realme 7 में से काफ़ी लोग Confuse है। तो यार I hope कि ये वीडियो देखकर तुम्हारा कन्फ्यूजन क्लियर हो गया हो। तो यार दोस्तों को ज़रूर शेयर कर देना। एंड यार जैसे कि मैं बोला मेरे चैनल पर न्यू होने पर सब्सक्राइब कर देना। तो चलो हम मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।